बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलीम खालिक और आप देख रहे हैं प्रोग्राम cricket कॉर्नर। PSL के सिलसिले में हम लोगों ने इंटरव्यूज़ का सिलसिला शुरू किया हुआ है और आज हमारे गेस्ट हैं क्वेटा ग्लैडिएटर्स के ओनर नदीम उमर। उनसे हम बात करेंगे कि पिछले कुछ सीज़न से उनकी टीम की परफॉर्मेंस अच्छी नहीं रही, तो इस बार के लिए क्या इरादे हैं और कुछ दिलचस्प वाक़यात भी उनकी ज़बानी सुनने की कोशिश करेंगे। तो बातचीत का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम नदीम भाई, बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। तो आगाज़ करते हैं PSL के हवाले से कि तीन सीज़न ऐसे आए जिसमें टीम की परफॉर्मेंस इतनी अच्छी नहीं रही, तो इस दफ़ा क्या नया कर रहे हैं कि हम दोबारा दूसरी बार क्वेटा को टाइटल जीतते हुए देखें?
जी। पहले तो सलीम भाई थैंक यू आपकी आपकी टीम का, आप यहाँ आए हैं। और जी आप ठीक कह रहे हैं बिल्कुल। और हमने पहले चार साल बहुत अच्छी cricket खेली, हमेशा टॉप पे रहे, हमें फ़िक्र ही नहीं होती थी कि नीचे टीम्स क्या कर रही हैं। एक मीम भी शायद बनी कि पांच टीमें ट्राई करती हैं कि फ़ाइनल क्वेटा में कौन क्वेटा से खेले, लेकिन अनफॉर्चुनेटली तीन साल देखें बहुत दफ़ा एक्सप्लेन भी किया ड्यू टू इंजरीज और शेड्यूल्स और ये सब हमारी टीम बड़ी डिस्टर्ब रही। सरफराज के साथ जो हुआ आपको पता है, वो कप्तान भी आपका अगर डिस्टर्ब्ड हो तो टीम कैसे है। तो एनीवे इस दफ़ा टीम भी अच्छी बनी है माशाल्लाह, कप्तान भी सेटल्ड है हमारा बहुत अच्छा। अभी हम क्वेटा गए, आपको पता है मैच भी जीता, जो कि मुश्किल था जीतना, लेकिन लड़े ग्लैडिएटर्स की तरह। तो इस दफ़ा का, काफ़ी उम्मीद है कि इंशाल्लाह हम ऑल द वे जाएंगे।
जैसे आपने सरफराज के हवाले से कहा, तो एक प्लेयर जब टीम से बाहर होता है, नेशनल टीम से कोई स्टार प्लेयर, तो कॉन्फिडेंस उसका कम हो जाता है।
जी बिल्कुल
सरफराज ने कम बैक किया चार साल बाद और मैन ऑफ द मैच भी रहे, सेंचुरी भी उन्होंने बनाई, तो आपको लग रहा है पुराना वाला सरफराज नजर आएगा PSL में?
जी इंशाल्लाह। देखें वो मेहनत भी बहुत कर रहा है और जो सबसे अच्छी बात थी कि देखें वो दो तीन चार साल चुप खामोश रहा, <clears throat> जो सबसे अच्छी बात है, और प्रैक्टिस करता रहा, अभी भी मेहनत कर रहा है, नेट्स में है और कॉन्फिडेंस अब आ गया है। आपको जैसा आपने कहा ना मैन ऑफ द मैच मिला, फिर वापस आए और ऐसा कमबैक मेरे ख्याल में इतने अरसे बाद किसी का हो, डेब्यू समझे होता है उनका, और उसने जो परफॉर्मेंस दी बहुत आउटस्टैंडिंग थी। तो इंशाल्लाह अब जब जैसा आपने कहा कॉन्फिडेंस आ गया तो I am sure वो टीम हमारी लीड करेगा अच्छी तरह।
सारी दुनिया आपको बोल रही थी कि यार ये हारे जा रहे हो, आप कैप्टन बदलो, कैप्टन बदलो, लेकिन आप डटे रहे।
हम्म, हम्म,
कभी आपके जहन में ख्याल आया कि यार कैप्टन बदल देना चाहिए? लेकिन जैसे एक दफ़ा मैंने एक इंटरव्यू भी आपका पढ़ा था, आपने कहा था कि जब तक क्वेटा की टीम है सरफराज ही कैप्टन है, वो खेल रहे हैं, तो कायम है अपनी बात पे?
हम्म, हाँ। अभी तक देखें आठवां साल माशाल्लाह उस पर कायम है।
प्रेशर हर जगह से आया, आपको पता है ना, यानी अपनों से भी आ गया और जो दूर के हैं वो तो आपको पता है तनकीद करते ही हैं इस बात पे। पाकिस्तान में आप क्या दुनिया में किया है, जब परफॉर्मेंस नहीं होती तो लोग फिर आपको कहते हैं, लेकिन सरफराज को चांस भी नहीं मिला। देखें, मैं हमेशा कहता रहा रिजवान बहुत अच्छे हैं, सब बहुत अच्छे कीपर, सब ये दोनों खेल सकते हैं और लॉन्गर फॉर्मेट जैसे वनडे है और टेस्ट में तो सरफराज की जगह स्पेशली ऐसी पिचेस पे जहाँ आपसे स्पिन संभाली नहीं जाती तो उसका बहुत बड़ा रोल था। तो आपने दो तीन साल इधर उधर कर दिए। अब वो सोचें उस माइंड सेट से कोई भी होगा, वो छोटा ही है, बच्चा ही, हम जब इनकी उम्र के थे तो हमें तो पता ही कुछ नहीं, तो ये लोग डिस्टर्ब तो होंगे। फिर तीनों फॉर्मेट का कैप्टन, उसको बैलेंसिंग एक्ट करना बड़ा मुश्किल हो गया था। बोलता कुछ नहीं था लेकिन I am sure अंदर से परेशान ज़रूर होगा।
लेकिन Babar अगर आ जाते तो फिर सरफराज मान गए थे कि ठीक है मैं कैप्टनसी उनके लिए छोड़ दूँ।
जी। ये दोनों की बड़ी ब्यूटी और ग्रेस है कि दोनों ने, Babar ने भी और सरफराज ने भी, कि नदीम भाई पाकिस्तान का कप्तान है आप बना दें, और Babar ने कहा नहीं मैं सरफराज के अंडर खेलूँगा, ये क्या बात हुई। और मैंने अभी हमारा टूर हुआ उसमें Babar साथ थे, ये जो जा गए थे उनका मैं बेहद शुक्रिया भी करूँगा, ज़ल्मी का और उनके कप्तान जावेद आफरीदी साहब का। तो उसमें मैंने Babar को जो देखा, अमेजिंग पर्सनालिटी उसकी भी, वो भी अपना बस कॉन्फिडेंट बच्चा, अपने वन बस वो कह रहे हैं ना, बस कॉन्सेंट्रेट अपने काम पे करता है। और दोनों की जो केमिस्ट्री थी वो लग ही नहीं रहा था कि ये वो कप्तान है जिसने रिप्लेस किया सरफराज को। दोनों एक दूसरे की जो इज्जत कर रहे थे, ये बाहर हमें लगता है कि कोई गड़बड़ हो रही है, लेकिन इनसाइड दोनों बड़े मज़े के कैरेक्टर हैं।
तो मामला नहीं, बात नहीं बन सकी थी कि Babar को आपकी टीम में आ जाए।
हमने तो बड़ी कोशिश की साहब बात, लेकिन I think वो उनको ज़ल्मी को भी कप्तान को चाहिए था और I don't know what happened. Babar को तो हम तीन साल से ट्राई कर रहे हैं, लेकिन मेरा ये होता है किसी टीम को ख़राब नहीं करना चाहिए। हमारी सारी फ्रेंचाइज की टीम्स हैं, किसी भी लड़के को आप कहीं अगर वो खेलना चाहता है तो आप खेलने दें उसको, कोई ऐसी बात नहीं है ऑफर्स करना तुम इधर आ जाओ, ठीक है। अगर बाकी आपको छोड़ें, आप फेयर एक्सचेंज कर रहे हैं वो ठीक है, बट लेकिन इस तरह टीम्स ख़राब नहीं करनी चाहिए। और माशाल्लाह हम छः के छः इस बात पे एक जगह पे हैं।
कैप्टन और जो कोच हैं वो भी एक जगह पे हैं, क्योंकि पिछले साल ऐसा लग रहा था कि थोड़ा आजम के मामले पे शायद एक लग रहा था कि एक पे
इन माशा नहीं, वो आपको सही कह रहे हैं आप, लेकिन वो लग इसलिए रहा, देखें आज़म का मेन फोर्टे वो भी है विकेट कीपिंग भी, उसको वो माहौल मिल नहीं रहा था। लेकिन वो हमारे ही प्रोडक्ट है, चाहे वो कहीं भी खेल ले, आज़म रहेगा तो क्वेटा ग्लैडिएटर्स का। तो वो जो था वो उसको आउटफील्ड में लोग तनकीद भी करते थे और आज़म एक ज़बरदस्त कीपर है। अब सरफराज के होते वो कीपिंग नहीं कर सकता था, तो ये तो हमारा अपना डिसीजन था कि उसको जाने दिया जाए। और वो ज़ाहिर सी बात है मोइन भी चाहते होंगे कि मेरा बेटा जो है वो कीपिंग भी करे, तो वो शायद आपको लग रहा हो बाहर से, लेकिन ऐसी कोई इतनी ज़्यादा कोई मसला नहीं था।
तो अब अफसोस तो नहीं होता कि हमारा बनाया हुआ जो पौधा था जब दरख्त बनने का वक्त आया तो दूसरों को फल दे रहे हो?
देखिए हमने तो बहुत से पौधे ऐसे दूसरों को दे दिए, बहुत से हैं, बहुत।
शान मसूद,
वो आप कलंदर के फ़खर, फ़खर ज़मान और भी बहुत हैं, लाइन लगी हुई है।
फ़खर ज़मान, बिल्कुल। एक ज़माने में तो आधी टीम pakistan cricket क्लब की होती थी।
जी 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 माशाल्लाह। तो ये मैं कहा इसमें कोई अब हम उस स्टेज से शायद गुजर गए हैं कि हमारा लड़का और तेरा लड़का, अब तो वो हो गया पाकिस्तान के लिए अच्छे हैं। हमारे तो हर फ्रेंचाइज में दो दो लड़के खेल रहे हैं, तो ये बड़ी फ़ख्र की बात है मैं समझता हूँ। और मैं हमेशा इन लड़कों से कहता हूँ स्पेशली हमारे ख़िलाफ़ ज़्यादा अच्छा करना, तो कर भी और करते भी, हाँ किया भी था माशाल्लाह।
किया भी था, बिल्कुल किया भी था,
फ़ख्र का एक वो था, जब मैं कहा फ़ख्र हल्का हाथ रखते क्या किया तुमने, क्या नदीम भाई देखें 94 पे आउट हुआ था, वरना 120 करता, <laughs> तो हल्का ही हाथ रखा। तो मुझे बड़ी खुशी होती है कि ये जिस तरह आज़म ने हमारे ख़िलाफ़ आपको पता है मार के हम टूर्नामेंट से बाहर करा दिया।
बिल्कुल। विवियन रिचर्ड्स आ रहे हैं इस बार,
जी बिल्कुल बिल्कुल आ रहे हैं इंशाअल्लाह, वो पंद्रह तारीख के बाद आएंगे।
बड़े जज्बाती हो जाते हैं वो तो, बाहर से लग रहा होता है।
हाँ वो उन्होंने I think वो जो कहते हैं ना कि लाइफ उन्होंने ना सिर्फ हमारी टीम में डाली है बल्कि पूरे psl में डाली। जिस तरह वो मतलब वो ओवरऑल वो उनको देखते हैं कि वो खुश हो रहे हैं और उछल रहे हैं कूद रहे हैं, तो I think overall उन्होंने psl को बहुत कुछ दिया है, ना सिर्फ क्वेटा ग्लैडिएटर्स को।
अच्छा, जज्बाती तो कप्तान भी बहुत हो जाते हैं अक्सर, गुस्सा भी आता है प्लेयर्स पे, तो आप उनको समझाते हैं कि यार सरफराज बस हल्का हाथ रखा करो, और ये छोड़ा हुआ होता है आपने?
आ, सही कह रहे हैं। ये देखें, ये जो टेलीविज़न पे दिखता है ना वो यही लगता है कि जज्बाती हुए हैं और वो I think वो दो तीन साल अच्छा थोड़ा सा कप सरफराज की जो एक मसला रहा हमेशा, वो ग्राउंड के अंदर ही सब कुछ करता है, बाहर बिल्कुल ख़त्म, वो कूल एंड काम हो जाता है। लेकिन उसका आप देखें शुरू से जब कप्तानी अंडर नाइनटीन से, तो स्टाइल होता है ना कप्तानी का, सब धोनी जैसे नहीं हो सकते, सबका अपना अपना एक स्टाइल है। इसका स्टाइल ये रहा, ज़रा उधर गुस्सा ज़्यादा कर जाता था। लेकिन ये जो दो तीन साल गुजरे ना जब डिस्टर्ब रहा तो वाकई ज़्यादा अपसेट सभी को लगा। लेकिन उसको पिछले साल आप देखें ज़रा टेम्परेचर कम हुआ, इस साल बिल्कुल आप उसको चेंज देखेंगे। लेकिन मैं समझता हूँ बेसिक क्वालिटी जाएगी नहीं, एक दो मैचेस गुजरेंगे वापस सरफराज आपको वैसे ही मिलेगा।
क्वेटा में आपने मैच खेला, बड़ा ज़बरदस्त माहौल नज़र आया, पूरा ग्राउंड भरा था, लंबी लंबी लाइनें लगी हुई थी, तो क्वेटा ग्लैडिएटर्स क्वेटा में ही खेल रहे थे तो बड़ा अच्छा लगा होगा उस वक्त।
जी हाँ, बहुत ज़बरदस्त। I think जो सबसे अच्छी बात देखें, साफ बात यह कि हम डर रहे थे क्योंकि मौसम शायद हमारा मेन कंसर्न था यार मौसम बहुत सर्दी होगी, बच्चे psl के इतने क्लोज, लेकिन मैं समझता हूँ जिसने भी ये एक स्टेप लिया बड़ा ज़बरदस्त स्टेप था। ये अब हम कह रहे हैं, पहले तो हम ज़रा शायद एप्रीहेंसिव होंगे, लेकिन जो खुशी वहाँ मिली ना, चौदह पंद्रह हज़ार शायद कैपेसिटी थी और क्राउड मेरा ख्याल है कोई चालीस पचास हज़ार वो क्यूज़ आपने भी देखी जो मतलब घूम रही थी और इधर उधर, तो वो जो शौक़ था वो हमारे कहाँ से कहाँ ले गए और शुक्र है कि हम लोग जीत गए।
बिल्कुल टीवी पे देखना नजर आ रहा।
इसमें मैं समझता हूँ पेशावर ज़ल्मी का जैसे मैं कहा बहुत बड़ा हाथ है, इसमें Babar का बहुत बड़ा हाथ है, जिस तरह उसने सब प्लेयर्स ने, और आप यकीन करें हमारे भी कुछ प्लेयर्स थे और उधर भी कुछ प्लेयर्स थे जिन्होंने अपने बांग्लादेश के अपने टूर छोड़ के वो लोग लड़के आए, तो बड़ी बात है। इसमें pcb का भी बहुत बड़ा रोल था कि उन्होंने कहा नहीं ये नेशनल इम्पोर्टेंस की चीज़ है और आप आके खेलें। हमें भी अजीब लग रहा था यार क्या क्या है, खैर एनीवे वो सब आए। फिर जो बलूचिस्तान गवर्नमेंट ने फैसिलिटीज़ दी वहाँ पे, हमारे जो इदारे हैं वहाँ पे, उन्होंने जिस तरह हमारी हिफाजत करी, तो एक ओवरऑल अमेजिंग एक जर्नी थी। वो नशा ही चढ़ गया सबको वहाँ, और जिस तरह हमारा ख्याल किया गया और सब ने जिस तरह शुक्रिया शुक्रिया किया पूरी pcb का, ग्लैडिएटर्स का। वहाँ आपको पता है वहाँ देखें इलाका फोर्टी फोर सिक्सटी परसेंट है पाकिस्तान का, आबादी सिक्स परसेंट है, किसी ने मुझे स्टेटिस्टिक्स बताए, तो वहाँ बेचारा कुछ होता ही नहीं इतने बड़े इलाके, तो इतना बड़ा शो सत्ताईस साल बाद कोई बड़ा मैच हुआ। I am sure कि इसके बाद लोग आएंगे, फॉलो करेंगे। और जो मिसकंसेप्शन है ना बलूचिस्तान का, ये वहाँ लोग यही कहते हैं जैसे बड़े बड़े स्टार शाहिद भाई हैं वो आके खेले, शाहिद आफरीदी, तो उनको यही बताया गया कि आप बाहर जाके बताएं कि ऐसा नहीं है जैसा लोग समझ रहे हैं। बलूचिस्तान को आप ज़रा सी मोहब्बत है वो उससे दस गुना वापस देते हैं, तो बहुत अच्छा लगा हमको।
लोकल प्लेयर भी नजर आया एक्शन में और अच्छा परफॉर्म भी किया।
जी माशाल्लाह, बंगलजई देखें बहुत अच्छा वो बच्चा खेला। इसी तरह बिस्मिल्लाह खान था, वहाँ से भी ज़ल्मी में भी एक क्वेटा का बच्चा था।
जी
तो ये तीन देखिए टाइम लगता है, अब यही बच्चे इंशाल्लाह अच्छा खेलेंगे। देखिए सत्तर साल में वहाँ जो था एक भी स्टार नहीं आ रहा था, cricket में बड़ा मुश्किल से आते थे, लेकिन thanks to PSL Quetta Gladiators ने वहाँ पे आपको पता है पाँच छः साल से हम वो इंटर स्कूल भी करा रहे हैं वहाँ पे, वो क्योंकि टीवी पे नहीं आता तो कोई देखता ही नहीं। ये दोनों बच्चे जो आपको स्कूल cricket से ये लोग आए, इन्होंने यहाँ आके खेला, कराची में खेला, फिर हमने यहाँ कैंप्स लगाए। अभी वो लड़के भी पाइपलाइन में जो आएंगे इंशाल्लाह।
तो आहिस्ता आहिस्ता हम उन बच्चों को ला रहे हैं। जो असल चीज़ है वो ये है कि वहाँ पे एकेडमी बनानी, वो हमने अब शुरू कर दिया प्रोसेस। और वहाँ पे और भी बहुत से खेल हैं, cricket तो अलग है, वहाँ फुटबॉल का बहुत क्रेज़ है, बॉक्सिंग का बहुत ही है, फेंसिंग है वहाँ पे, तो वहाँ टैलेंट बहुत है। तो हमें उसको सिर्फ जो कहते हैं ना कि एक प्लेटफॉर्म देना है कि ये लोग आके अपना टैलेंट शोकेस करें।
अब नजम सेठी साहब वापस आ गए हैं तो pcb के साथ फ्रेंचाइजेस के कैसे ताल्लुकात हैं?
जी। हमारा ताल्लुक है हमेशा हॉट एंड कोल्ड रहता है। <laughs> नहीं, लेकिन ये पिछले छः सात साल बाद इस दफ़ा हमें काफ़ी रिलीफ मिला। पिछले दफ़ा रमीज़ राजा साहब वाज वेरी काइंड इनफ कि उन्होंने वो साइन किया सारा। उससे पहले मानी साहब ने उस पर सारा स्पेड वर्क किया। सेठी साहब ख़ुद अपने इंटरव्यूज़ में कहते रहे कि ये बेचारों को अनफेयर है, तो वो उन्होंने भी इस बात की हामी भरी कि हाँ भाई वो लॉप साइडेड कॉन्ट्रैक्ट बना हुआ था। तो उसमें अगर हम सात पार्टीज़ खुश रहें तो psl का फ़ायदा है। तो I am sure सेठी साहब क्योंकि उनका अपना ही ये एक बेबी है, उसको ज़्यादा प्रमोट करेंगे, हमें भी खुश रखेंगे और हम लोग पूरे पाकिस्तान को खुश रखेंगे।
इफ्तिखार ने छः बॉलों पे छः छक्के लगाकर psl के भी माहौल बना दिया इस दफ़ा।
जी जी, वो I think historical और वो वहाब माशाल्लाह आपको पता है क्या ज़बरदस्त बॉलर हैं, उन मिनिस्टर भी यहाँ, इस पर बड़े मीम्स बन रहे हैं आपको पता है, लेकिन माशाल्लाह वहाब जैसा भी मैं लड़का नहीं देखा, आउटस्टैंडिंग।
मिनिस्टर भी हैं अब तो।
और जिस तरह वो ये एक ओवर से कोई बॉलर छोटा नहीं हो जाता। वहाब ने तीन ओवर में नौ रन दिए हुए थे।
बिल्कुल।
अच्छा, वो थका हुए भी थे ये और वो, और उसका इफ्तिखार ने फुल एडवांटेज उठाया। लेकिन एक बात आपको बताऊं कि चलें, उसने वो छः छक्के मारी, बड़ी बात, कोई प्रेडिक्ट कर सकता था कि छः छक्के मारेगा? मैंने नेशनल टेलीविज़न पे प्रेडिक्ट कर दिया कि छः छक्के लगेंगे।
अच्छा अच्छा,
जी, तो ये रिकॉर्डेड वो है। लोगों ने कैसे, मैं कहा नहीं बात ये हो रही थी,
नाम नहीं लिया था आपने, कौन लगाएगा?
नहीं मैंने ये कहा, मैंने इफ्तिखार को देखा उधर, और जब वहाब को बुलाया उन्होंने तो ये पूरा, मैंने कहा इस वक्त ये इफ्तिखार भाई छोड़ेंगे नहीं।
अच्छा,
तो वो अल्लाह ताला का कहना, उस दिन जो मैं कह रहा था हो रहा था। वैसे एक और भी बात की वो हो गई, तो उसमें हारून भाई भी वहाँ बैठे हुए थे और और भी लोग थे pcb के जो वहाँ बैठे हुए थे, तो वो गवाह है इस बात के कि मैंने उससे ओवर से पहले कहा कि छः छक्के, और माशाल्लाह इफ्तिखार ने डिसअपॉइंट नहीं किया। उससे I think वो पूरा टूर्नामेंट ही उठ गया, वो जो एक यानी मैच था एक क्या था, और उधर कुछ सर्दी बहुत थी, आप शाम हो रही थी, वो माहौल इतना गर्मा दिया उसने। फिर लास्ट ओवर तक मैच गया, नसीम ने लास्ट ओवर बहुत अच्छा किया, फिर इफ्तिखार ने बीच में हमें कम बैक बॉलिंग से भी कराया। तो ओवरऑल बहुत अच्छा मैच था। दोनों टीमें ऐसे नहीं थी कि वो एग्जीबिशन मैच खेल रही हैं, दोनों टीमें लड़ रही थी।
मैं तो Babar से भी कहा भाई हमारा होम ग्राउंड है यार, हमें खेलने दो। कहता है नहीं ऐसे नहीं लेके जा सकते आप मैच। तो ये आई थिंक बड़े अच्छी स्पिरिट में हुआ और जिस तरह सब प्लेयर्स ने खेला उसमें, जिस तरह जैसे मैंने आपको कहा कि बलूचिस्तान के गवर्नमेंट ने, वहाँ की सिक्योरिटी एजेंसीज ने जिस तरह हमारी हेल्प की वो आउटस्टैंडिंग था।
निगाहें तो आपकी वाकई बहुत ही समझ लेती हैं चीज़ें, जिस तरह आपने पूरी टीम बनाई। बहुत शुक्रिया Nadeem Omar साहब आपके time.
Thank you so much, जज़ाकल्लाह।
Nadeem Omar की गुफ्तगू आपने सुनी और उनका ख्याल है कि इस बार टीम बेहतर परफॉर्म करेगी और पिछले जो तीन सीजन्स में कारकर्दगी अच्छी नहीं रही थी उसका अजाला करेगी। उनका कहना है कि सरफराज अहमद ने कौमी टीम के लिए अच्छा परफॉर्म किया, उससे उनके एतमाद में इजाफा हुआ होगा। टीम भी बहुत मुतवाज़न सेलेक्ट हुई है। साथ उन्होंने बड़ा दिलचस्प वाक़या भी बताया कि नुमाइशी मैच में इफ्तिखार के छः छक्कों की उन्होंने ओवर से पहले ही पेशगोई कर दी थी। फिर इंशाअल्लाह किसी और गेस्ट के साथ आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।